अब हम इसमें डालेंगे चार टीस्पून मलाई। अब इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका cartdue kitchen में। मेरा नाम है मनीषा। आज हम बनाने जा रहे हैं malai kofta. बच्चों का तो यह पसंदीदा है ही, पर बड़े भी इसे बहुत शौक से खाते हैं। और आज हम इसको इस तरीके से बनाएँगे कि ये झटपट बनकर तैयार हो जाएगी। लेकिन रेसिपी स्टार्ट करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए शुरू करते हैं malai kofta बनाना। malai kofta बनाने के लिए सबसे पहले हम पनीर को कद्दूकस करेंगे। ये मैंने 100 ग्राम पनीर लिया है। इसको हम बिल्कुल बारीक वाले ग्रेटर से ग्रेट करेंगे, इसमें लम्स नहीं होने चाहिए। ये पनीर को मैंने कद्दूकस कर लिया है। अब इसमें से मैं एक चम्मच पनीर अलग से निकाल लूंगी। इसको हम ग्रेवी में यूज करेंगे, इससे ग्रेवी का टेक्सचर बहुत ही अच्छा आता है। अब हम इसमें आलू को कद्दूकस करेंगे। ये मैंने मीडियम साइज के चार आलू लिए हैं। इसको भी हम अच्छे से कद्दूकस करेंगे। ये आलू को भी मैंने अच्छे से कद्दूकस कर लिया है। अब हम इसमें डालेंगे वन फोर टी स्पून नमक और साथ में डालेंगे काली मिर्ची। ये चार पांच काली मिर्ची को मैंने दरदरा पीस लिया है। अब मैं इसमें मिलाऊंगी मैदा। ये मैंने तीन टीस्पून मैदा लिया है। अब इन सभी को मैं हाथों से अच्छे से मिक्स करूंगी। ये सभी को मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम हाथों पे थोड़ा सा ऑयल ग्रीस करेंगे, इसका एक पोर्शन लेंगे और इसके बॉल्स बनाएंगे। अब इसको थोड़ा सा हम फ्लैट करेंगे और इसमें हम काजू और किशमिश डाल के एक बॉल का शेप देंगे। मैं इसको ओवल शेप में बना रही हूँ, आप चाहें तो कोई भी शेप इसका बना सकते हैं। ये सभी मैंने ओवल शेप में बना के तैयार कर लिए हैं। अब हम इनको डीप फ्राई करेंगे। तो चलिए चलते हैं कढ़ाई की तरफ। फ्राई करने के लिए कढ़ाई में मैंने ऑयल डाल दिया है और ऑयल गर्म भी हो गया है। और अब हम कोफ्तों को फ्राई करेंगे। एक बार में कढ़ाई में हम उतने ही डालेंगे जितने एक बार में तल सकें। अभी इसको हम नहीं छेड़ेंगे, थोड़ा सा तलकर ये ऊपर आ जाएंगे, उसके बाद हम इसको टर्न करेंगे। ये नीचे से थोड़े थोड़े सेक गए हैं, तो अब हम इसको टर्न करेंगे। ये देखिए एक साइड से बहुत अच्छे से गोल्डन हो गए हैं। इन सभी कोफ्तों को मैंने टर्न कर लिया है। अब दूसरी साइड से भी इसी तरह हम इसको गोल्डन होने देंगे। ये सभी तलकर तैयार हो गए हैं। अब इनको हम प्लेट में निकाल लेंगे।
अब इसी तरह से बाकी बचे हुए कोफ्ते भी हम तलकर तैयार कर लेंगे। जब तक ये तलते हैं, हम ग्रेवी की तैयारी कर लेते हैं। ग्रेवी बनाने के लिए मैंने पाँच मीडियम साइज़ के प्याज लिए हैं और चार टमाटर लिए हैं। टमाटर मैंने हरे हरे लिए हैं, इससे ग्रेवी बहुत अच्छी बनती है। अब इन दोनों को अलग अलग हम मिक्सी में चलाकर इसका पेस्ट तैयार कर लेंगे। ये सभी कोफ्ते तलकर तैयार हो गए हैं और प्याज का मैंने पेस्ट बना लिया है और टमाटर की भी हमने प्यूरी बना ली है। अब हम चलते हैं कढ़ाई की तरफ़ और ग्रेवी बनाना शुरू करते हैं। ग्रेवी बनाने के लिए कढ़ाई में मैंने दो टेबल स्पून ऑयल डाल दिया है। ऑयल गर्म हो गया है। अब इसमें हम डालेंगे एक टीस्पून जीरा। हींग हम डालेंगे दो पिंच। इसको थोड़ा सा चलाएँगे। अब इसमें डालेंगे हम थोड़े से खड़े मसाले, दो साबुत लाल मिर्ची, चार पाँच लौंग और चार पाँच काली मिर्ची। इसको थोड़ा सा भुनेंगे। अब इसमें मैं मिला रही हूँ एक टीस्पून लहसुन अदरक का पेस्ट। इसको हम अच्छे से मिलाएँगे और अब इसमें मिलाएँगे प्याज। इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे और अब इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। नमक डालने से प्याज जल्दी भुन जाता है। ध्यान रखिएगा, इसको हमें बीच बीच में चलाते रहना है। ये प्याज थोड़े थोड़े गोल्डन हो गए हैं। अब मैं इसमें डालूँगी वन टीस्पून लाल मिर्ची। आप स्वाद के अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। हल्दी हाफ़ टी स्पून गरम मसाला हाफ़ टी स्पून और धनिया पाउडर दो टीस्पून। इन सभी को अच्छे से मिक्स करेंगे। ये अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे टमाटर की प्यूरी। साथ में मिलाएँगे स्वादानुसार नमक। याद रखिएगा, हम नमक पहले भी मिला चुके हैं। अब इन सभी को अच्छे से मिक्स करेंगे और थोड़ी देर के लिए इसको हम पकने देंगे। ये मसाला अच्छे से भुन गया है। ये देखिए, इसने तला भी छोड़ दिया है। अब हम इसमें डालेंगे चार टीस्पून मलाई। अब इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे। मलाई अच्छे से मिक्स हो गई है। अब इसको हम भुनने देंगे। पर याद रखिएगा, जब भी हम मसाला बनाते हैं तो उसको बीच बीच में हमें चलाते रहना है। मसाला अच्छे से बनकर हमारा तैयार हो गया है। अब हम इसमें मिलाएँगे एक कप पानी। अब हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और उबाल आने तक इसका इंतज़ार करते हैं। ग्रेवी में अच्छे से उबाला आ गया है। अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसको एक बॉल में निकाल लेंगे। ये ग्रेवी को मैंने बॉल में निकाल लिया है। अब हम मलाई कोफ्ते की प्लेटिंग कर लेते हैं।
अब मैं सर्विंग प्लेट में ये कोफ्ते रख रही हूँ। मैं एक बार में तीन कोफ्ते डाल रही हूँ। आपको जितने सर्व करने हो उसी के हिसाब से आप डालिएगा। अब इसके ऊपर हम डालेंगे ग्रेवी। अब हम इसके ऊपर डालेंगे पनीर, जो हमने पहले बचा लिया था। अब इसको हम धनिया से गार्निश कर देंगे। ये देखिए, अब ये हमारा malai kofta सर्व होने के लिए रेडी हो गया है। आप इस तरह से malai kofta बनाइए, ये 15 से 20 मिनट में बनके तैयार हो जाता है। आप इस रेसिपी को जरूर ट्राई करिएगा और कमेंट बॉक्स में बताइएगा आपको ये रेसिपी कैसी लगी। साथ ही इस वीडियो को लाइक करें और अगर आप हमारे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर पास वाले बेल आइकन को दबाकर ऑल क्लिक करें। Thank you.